नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सभी आई होब आप बहुत अच्छ होंगे तो फ्रेंड्स यहां पर आप जो यह सेल देख रहे हो इन से बना रहे हैं यहां पर दोजार मेंच के 15 सेल रखे हुए हैं उसके बाद हमें जरूवत है बीमेस की फ्रेंड्स इसमें लगा के हम करेंगे और अगर अगर आप बनास के दिखार हुआ तो अच्छी तरीके से जैसे में इस वीडियो में बना करते हैं तो सबसे पहले जितने भी यह पर यह बैंट्री यानि सेल रखे होगे इनके आएगा और बोल्टेज है वो 12 बनके आएगा तो यहां पर यह मैंने दो बना लिए जिसमें हमारे 15 सेल फिट होंगे पांच वाई तीन के पैटर में तो यहां पर मैं पहले पैरलल के लिए सारे सेल को यहां फिक्स करूंगा नेगेटिव नेगेटिव एक पास पॉजिटिव पॉजिटिव एक पैस, फिर उलटके हम लगाएंगे अब इसमें किया है कि नेगेटिव नेएगेटिव की साथ करना होता है और फिर नेगेटिव को दूसरे पोजीटिव के साथ था सथ से यहां पर इस से हम से हम से उसा आते ही हमारे आसा आएगे तो हम मैंने सैल को फशा तो यहां पर मैं क्या कर रहा हूं एंगल ग्रांडर से इसमें इसक्रेच लगा देता हूं इसक्रेच लगाने से स्वोडिंग प्रॉपर हो पाएगी तो मैं जितने भी इस पर पॉइंट से यानी बेंट्री के दोनों तरफ पॉजिटिव और नेगेटिव इस टाइप से मैं लगा दिया हूं इस्टॉन रोट्री मदर्ट से आपके पास इस्टॉन रोट्री नहों तो आप किसी नुक्वीली चीज जैसे स्कूट्रेवर या सीजर वगयरा से भी कर सकते हो थोड़ी सी इसमें स्क्रेच होगी तो सोल्डिंग स्लिप नहोंगी अब अच्छी तरीके से हो पाए उसके लिए यहां पर मैं लगा रहा हूं लुकुड पेष्ट अगर आपके पास यह नहों तो आप नॉर्मल पेष्ट लगा सकते हो जो सुल्डरिंग में यूज होती है वह अच्छा काम कर लेगी तो यहां पर मैं थोड़ा-थोड़ा यहां पर शोल्डर वायर से शोल्डिंग कर देता हूं थोड़ा-थोड़ा करना आपको जादा नहीं करना पहले इसको थोड़ा सा पिगला लेना और बेंटरी पसको जाकर टुछ करा देना है तो बहुत कम घरम हो पाईगी यह एक बहुत अच्छी टेक्निक है इसको आपको आगे समझाँगा वीडिय जो भारती का है दौनों साइड यहां पर आप देख सकते हो कि हम सोल्टरिंग कर रहे हैं अब मैं इधर की साइड भी इस पर पेश्ट लगा के और दूसरी साइड से जल्दी से सोल्टरिंग कर लेता हूं जैसे मैंने आपको एक साइड से करके दिखाई थी आभी तो यहां पर निकल श्ट्रिप के ऊपर थोड़ा सा शोल्टर लगा लेना है जैसे मैं आपको लगा के दिखा रहा हूं अब इसको जहां पर हमने बैंटरी पर शोल्डिंग किया वहां पर रखके और इसको गरम कर देना है तो यह देख लो एक सैकंड भी नहीं लगा और करके दिखा देता हूं इसी तरीके से इसमें जितनी भी जगह शोल्डिंग होगी मैं कर लूंगा यह देखिए अब मैं इसको उपर उठा दूंगा यह लो बैंटरी बिल्कुल भी नहीं खुल सकती है निकल स्ट्रिप से एकदम प्रॉपर तरीके से यहां पर जितने भी प करूंगा इससे क्या है कि लोड डिस्ट्रिप्यूट होगा तीन जगह जब हमारी निकल स्ट्रिप लगी होंगी तो कोई यहां पर हीटिंग वगरा की प्रॉब्लम नहीं आएगी और अच्छी तरीके से शोल्डिंग करना है क्योंकि इनी जो निकल स्ट्रिप है इनी के लगा ही है इधर साइड़ में तीन लगा लेता हूं ऐसा करने से क्या होगा कि हमारी जो फ्रेंड्स बैंट रहे है अब इसके बोल्टेज जुड रहे हैं जो मैंने पहले आपको निकल स्ट्रिप लगा के दिखाएं थी यानि पॉजिटिव पॉजिटिव एक पास यूज़ करेंगे जो इसको सारे प्रोटेक्शन देगा जैसे ओबर चार्ज डीप डिश्चार्ज सौर्ट सर्कृट प्रोटेक्शन बगड़ा तो यह एक स्मार्ट बीमेस है और यह 10 एंपिर का बीमेस है आप जितना मर्जी चाह उतना एंपिर लगवा सकते हैं 20 एंपिर यूज़ कर सकते हैं फिर बीमें अच्छी कौलिटी आ यूँज होते वह आता ऋस्ते को आफिकर टिन बैडिनगेू पो और लगा दिया हूं तो यहां पर सारी बेंटरी BMS के साथ कनेक्ट हो चुकी है आप देख सकते हो अब BMS पर यहां पर दो पॉइंट आप देख रहे हो जो छूटे हुए यह जो दो पॉइंट है यही से हम लेंगे इसमें इन्पुट और आउटपुट तो यहां पर में से हाथ से छूट जाया तो यह बनाया है प्लास्टिक से बेशार यह वी सेफ रहेगा और बैंटरी भी सेफ रहेगी कोई दिक्कत नहीं आएगी और टांस्पर्ट में वहीजी रहेगी इसके उपर हम इंच्रिंग श्लीप भी चड़ाएंगे लेकिन यहां पर मैं इसको पह कर रहा हूं आप देख सकते हो अब यहां पर में ले लिया 170 mm की हीश्रिंग श्लीव और इसको मैं मेजर करके बैंटरी के हिसाब से और कट कर लूँगा जिससे हमारी बैंटरी कवर होने वाली है और मैंने दो पीस और हीश्रिंग श्लीव के कट की है यह दोनों आगे और का यूज घर रहा हूँ यह हॉट र से इंच पकती आप देख सकते हो कि मैं इसको गरम करके यहां पर फिक्स कर देता हूं और काफी तरीकने इसको फिक्स हो जाएगी थोड़ ऐसा इसको टाइम लगेगा लेकिन धीरे-धीरे करके हम इसको फिक्स कर लाएंगे हर एक इसको भी मैं fix कर देता हूं तो आप देख सकते हूं कि एकदम बनके perfect तैयार हो चुकिया अब मैं आपको इसके voltage चेक करके दिखा दूँ इसके voltage है वह 11.8 के करीव हैंगे क्योंकि यह full charge होने पर 12 volt हो जाएगी तो यहां पर 11 पॉइंट फिर से मैं ट्राइ करता हूं 78 आ रहे हैं जो कि 11.80 मानों बिल्कुल जो कि एकदम सही है फुल चार्ड होने पर 12 volt पहुंच जाएंगे और अब मैं इससे आपको लोड चेक करके लिखा दूँ तो यहां पर मैं जो ले रहा हूं लोड के लिए वो ले रहा हूं कार लेंप का एक बल्व जो कि 10 एंपियर का होता है लगवक्त तो यह पूरा लोड ले रहा है आप यहां पर देख सकते हो कोई यहां पर कमी नहीं है रोशनी में प्रॉपर अच्छी तरीके से यह ग्लो हो रहा है अगर आप भी फ्रेंड से कम्प्लीट हो चुकी या कोई इसमें दिक्कत नहीं आ रही अब फ्रेंड्स में इससे आपको जो मोटर भी चेक करके देखाऊंगा तो मोटर में इससे चेक कर लेता हूँ तो फ्रेंड्स यहां पर मैंने 175 मोटर ले लिया और आप इसकी साउंड बगरा सुन पा रहे होंगे यहां पर इसकी सापट भी आप देख सकते हो कि फुल स्पीड में रन कर रही है स्पीड में भी कोई कमी नहीं है प्रॉपर तरीके से यह बैटरी वर्क कर रही है तो लाइक करना चैनल में नहीं हो तो प्लीज सब्सक्राइब कर लेना मिल दें नेक्स वीडियम तब तक ले जैहिंद बंदे मात्रम जैसी गाम